दोहरे हत्याकांड के बाद यूपी का बदायूं दहल गया है। दो मासूमों की जान लेने वाले और उसके बाद Sajid का एनकाउंटर हो जाने के बाद अब ये मुद्दा राजनीतिक गलियारों में भी खूब दौड़ रहा है। यूपी में आरोपियों के विरुद्ध बुलडोजर एक्शन जो कि आम बात हो गई है। योगी सरकार ने अब तक कई आरोपियों के घर को बुलडोजर से ध्वस्त किया है। तो ऐसे में अब सब सीएम योगी की तरफ सबकी निगाहें टिकी हैं कि क्या सीएम योगी इस बार भी बुलडोजर एक्शन लेंगे। दूसरा, Sajid ने बच्चों को बेरहमी से क्यों मार डाला? डबल मर्डर का मोटिव क्या था? Sajid अपने साथ Javed को लेकर क्यों गया था? ये कुछ सवाल हैं जिनके जवाब पुलिस तलाश कर रही है। हालांकि Javed से पूछताछ में कई अहम खुलासे हुए हैं। एसएसपी बदायूं आलोक प्रियदर्शी ने Javed से हुई पूछताछ के बाद कुछ खुलासे जरूर किए हैं। एसएसपी का कहना है कि हमें इस मामले में अभी और जांच करने की जरूरत है। आपको बता दें कि बदायूं कांड के आरोपी Javed को शुक्रवार को 12 बजे से पहले बदायूं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में पेश किया जाएगा। आज गुरुवार की रात भर बदायूं पुलिस Javed से हत्याकांड से जुड़ी जानकारी को लेकर पूछताछ करती रही। पूछताछ में Javed ने पुलिस को बताया है कि वो वारदात के वक्त घर के बाहर खड़ा था। विनोद सिंह के घर में Sajid छुरा लेकर गया था। Javed ने बताया कि इस छुरे को उसने दोपहर में खरीदा था और कहा था कि अब मैं मीट की दुकान खोलूंगा। पुलिस के अनुसार अब तक की जांच में ये पता चला है कि Javed को यह अंदाजा नहीं था कि Sajid बच्चों की हत्या करने जा रहा है। जब वो खून से लथपथ होकर छुरा लेकर नीचे उतरा तो वो डर के मारे वहां से भाग गया था। Sajid हत्या के उद्देश्य से ही घर में गया था, मगर इसकी वजह क्या थी ये अभी तक साफ नहीं हो सका है। Javed ने पुलिस को यह भी बताया है कि Sajid बचपन से ही बीमार रहता था। उसका स्वभाव उग्र था। वो पीर औलिया के चक्कर में ज्यादा पड़ा रहता था। वो तीन जगहों पर अक्सर अपना वक्त व्यतीत करता था, मगर पुलिस तंत्र के चक्कर में दोनों बच्चों की हत्या की थ्योरी को नहीं मान रही है। एसएसपी आलोक प्रियदर्शी ने बताया है कि इस सीन को रिक्रिएट कराया जाएगा। अगर जरूरत पड़ी तो Javed का नार्को टेस्ट भी होगा। अभी हम जांच में सामने आए तमाम तथ्यों को देख रहे हैं। कई तथ्य जो कि पीड़ित परिवार और Javed के परिवार से पूछताछ के बाद सामने आए हैं। Javed ने पुलिस को यह बताया कि वो वारदात के बाद दिल्ली में अपनी ससुराल गया था। इसके बाद वहां से बरेली पहुंच गया। बरेली के सैटेलाइट थाने में जाकर उसने सरेंडर कर दिया था। इसकी जानकारी मिलने के बाद बदायूं पुलिस ने घटना की पुष्टि की और फिर Javed को गिरफ्तार कर बदायूं लेकर आई। इससे पहले Javed ने एक वीडियो वायरल किया था जिसकी फिलहाल पुलिस जांच कर रही है, जिसमें वो ये कहता हुआ नजर आया था कि मैं निर्दोष हूं, मैंने कुछ नहीं किया है।